मैं Virender Mehta आप सबका स्वागत करता हूँ। और आज के जो वीडियो का टाइटल है वो है डिप्रेशन और जो सुसाइड के विचार हैं इनको हम कैसे रिलीज करें। तो बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी स्टूडेंट से कि सर आप प्लीज़ एक लेक्चर बनाइए जिसमें आप डिप्रेशन को हम कैसे दूर करें या सुसाइड वाले जो थॉट्स आते हैं उनसे कैसे बचें। तो आज इन पे कुछ जो टिप्स हैं वो मैंने डिज़ाइन की हैं, तो आप बहुत ध्यान से इस लेक्चर को सुनेंगे। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि डिप्रेशन और सुसाइड ये है क्या। देखिए, डिप्रेशन या फिर सुसाइड के जो विचार हैं ये अविद्या है। अविद्या का मतलब है ये उल्टा ज्ञान है, ओके। क्योंकि आप ये देखिए कि वैदिक युग से आज तक के युग तक जितना विज्ञान ने, साइंस ने डेवलपमेंट की है, उस हिसाब से देखा जाए तो मनुष्य को आज बहुत ज्यादा शक्तिशाली होना चाहिए था। लेकिन विडंबना की बात यह है कि जितना साइंस ने डेवलपमेंट की है उस हिसाब से जितनी शक्ति आज मनुष्य जाति की बढ़नी चाहिए थी, उसके विपरीत जो मनुष्य है वो बहुत ज्यादा कमजोर हो गया है, शक्ति विहीन हो गया है। तो इसके बहुत कारण हैं जो हमें समझने पड़ेंगे। सबसे पहला जो कारण है वो है गुरु शिष्य रिलेशनशिप। देखिए, वैदिक काल में जो रिलेशनशिप था एक गुरु एक शिष्य के बीच में, वो रिलेशनशिप आज डिस्ट्रॉय हो गया है। ये रिलेशनशिप इतना डाइल्यूट हो गया है कि स्टूडेंट को you know उसके हार्ट में कोई रिस्पेक्ट नहीं है अपने गुरु के प्रति, राइट। और एक और जो चीज है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आज की पेरेंटिंग, आज की जो पेरेंटिंग है वो इफेक्टिव नहीं है। देखिए, पेरेंट्स धन है या संपत्ति है या बाकी सभी चीजें अपने बच्चों को देते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी संपत्ति वो है संस्कार, मतलब गुड संस्कार आज वो you know वो देना भूल जाते हैं, राइट। तो ये एक सबसे बड़ा कारण है, क्योंकि बच्चों की परवरिश ही कुछ इसी हिसाब से की जाती है कि बच्चे डेवलप ही नहीं पाते, हो, हो नहीं पाते। तो बेसिकली देखिए, जो पेरेंटिंग है वो आज के टीम, आज के इस समय में हमें बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करनी है, तभी जाके हम जो चेंजेस हैं हम वो लेकर के आ सकते हैं, राइट। क्योंकि आज एक ऐसा युग है कि हर कोई डॉक्टर कैसे बने वो सिखाता है, एक इंजीनियर कैसे बना जाता है वो सिखाया जाता है, राइट। लेकिन कोई भी टीच नहीं करता कि एक अच्छा इंसान कैसे बना जाए, ओके। एक गुड ह्यूमन बीइंग बनाने की जो ट्रेनिंग है वो कोई प्रोवाइड नहीं कर रहा।
हम सभी लोग क्या है कि IQ only we are focusing on intelligent quotient कि इंटेलिजेंस कैसे बढ़े, केवल हमारा जो ध्यान है वो उसी तरफ है। ओके, क्योंकि आप ये समझिए कि जो टेररिस्ट है वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट इंसान है, उसका आईक्यू बहुत अच्छा है, लेकिन दो चीज़ें हैं जो लैक कर रही हैं जो उसकी पर्सनालिटी में नहीं है, एक इमोशनल क्वोशेंट और एक स्पिरिचुअल क्वोशेंट। देखिए, बिना स्पिरिचुअल क्वोशेंट के कोई भी चीज़ जो है वो सक्सेसफुल नहीं हो सकती, क्योंकि लाइफ के सिक्स स्पोक्स की जो जनरली मैं बात करता हूँ, काफ़ी सारे वीडियोस में आपने सुना होगा कि जो सिक्स स्पोक्स हैं हमारी लाइफ के, जो कि अपमोस्ट नीडेड हैं, सभी को चाहिए, वो वेल्थ है, हेल्थ है, मानसिक विकास है, फैमिली है, स्पिरिचुअल क्वोशेंट है और सोशल क्वोशेंट है। तो इन सिक्स बॉक्स में से हर कोई जो फोकस कर रहा है वो खाली वेल्थ को एक्वायर करने के लिए कर रहा है, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि जो बाकी जो पांच स्पोक्स हैं वो भी इक्वली इंपॉर्टेंट हैं, राइट, जो हमारा सर्वांगीण जो विकास है वो कर सकते हैं, राइट। क्योंकि आज एक टेंडेंसी बन गई है, एक सोच ऐसी बन गई है कि हर कोई जो है वो अपनी कर्सेस, यू नो, अपनी शॉर्टकमिंग्स या अभाव, जिस चीज का भी अभाव है उसको काउंट करते हैं, लेकिन अपनी जो ब्लेसिंग्स हैं उनको काउंट नहीं करते हैं। तो ये एक दृष्टिकोण बन चुका है। तो सबसे पहले हमें देखिए एक पॉजिटिव एटीट्यूड अपनी लाइफ में लाना होगा, राइट। अपनी ब्लेसिंग्स को काउंट करना होगा कि क्या-क्या चीजें हैं जो भगवान ने हमें दी हैं और उसका जो शुक्रिया है, उसका जो ग्रेटिट्यूड है वो आपको फील करना पड़ेगा और थैंक्स करना पड़ेगा हर, हर उस एक चीज के लिए जो आपको भगवान से मिली है, राइट। तो आप अपनी नेगेटिविटी को आपको रिलीज करना है। देखिए वो रिलीज कैसे होगी, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आप में अपार संभावनाएं छुपी हैं, तो उन पॉसिबिलिटीज को आपको आइडेंटिफाई करना होगा, राइट। और जो डिप्रेशन है देखिए उसको भगाने के लिए आपको ओमकार जो है उसकी शरण में जाना पड़ेगा। ओमकार प्रणव है, उसका जप मस्ट है, and you have to say yes I am son of God, I am in fearless state and I have to win. तो ऐसे शक्तिशाली विचार जो हैं उनको आपको जनरेट करना पड़ेगा, राइट। क्योंकि यहाँ देखिए स्पिरिचुअल क्वोशेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं किसी बाबा की तरह बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं बिल्कुल साइंटिफिकली बात कर रहा हूँ, क्योंकि स्पिरिचुअल क्वोशेंट के बूस्ट होने से ही जो ह्यूमन वैल्यूज़ हैं वो हमारी पर्सनैलिटी में आती हैं। क्योंकि ये आप अच्छे से चीज़ समझ लीजिए कि एवरीथिंग इज टेम्पोरल।
हर चीज यहाँ पे क्षणभंगुर है, परिवर्तनशील है, अनसर्टेन है। ओके, हर एक चीज चेंज हो रही है। देखिए, cars come and go away, okay, human beings come and go away, money comes and go away. तो nothing is constant in this world. तो you have to focus on something which is constant, which is शाश्वत, जो कि एटर्नल है। और अपने जो कर्मास हैं वो आपको करने हैं, क्योंकि वही आपका कर्तव्य है। और साथ ही साथ देखिए, आपको भक्ति के लिए जाना पड़ेगा, आपको मेडिटेट करना पड़ेगा अपने ऊपर, जिससे शक्तिशाली विचारों को हम उत्पन्न कर सकते हैं, राइट। तो अभी मैं एक दिन पहले जो है भगवान श्री कृष्ण का जो सीरियल है कृष्णा, वो देख रहा था। तो उसमें सांदीपनि जी जो गुरु हैं भगवान श्री कृष्ण के, वो उनको बता रहे थे कि मृत्यु की कला वो सिखा रहे थे बेसिकली। और वो कह रहे थे कि मृत्यु के समय अगर हमारा जो ध्यान है वो भगवान की तरफ हो या श्री हरि के चरणों की तरफ हो तो मोक्ष मिलता है। तो भगवान कृष्ण ये सुन के हंस देते हैं और कहते हैं अपने गुरु को कि गुरु जी, ये कहना बड़ा आसान है, लेकिन इसके विपरीत ये चीज इंप्लीमेंट करनी उतनी ही डिफिकल्ट है, क्योंकि जिस इंसान को प्रैक्टिस ही नहीं होगी कि अपने ध्यान को वो मेडिटेट कर पाए, तो क्या ये पॉसिबल है कि वो पूरा जो लाइफ है वो पाप करता रहे और अंत समय में एक समय मेडिटेट होके मोक्ष को प्राप्त कर ले? नो। देखिए, this is the law of practice. तो आपको डेली प्रैक्टिस करनी है मेडिटेट करने की, कि तब तक आप इतने प्रवीण हो जाएं कि मृत्यु के समय भी वो इमोशन जनरेट करें कि you have to meditate. और जैसे ही आप मेडिटेशन के लिए जाएंगे तो जो मोक्ष है या मुक्ति है, जो भी हमारे वेदांत में ये जो कॉन्सेप्ट आया है, उसको हम अचीव कर सकते हैं, राइट। तो देखिए, डिप्रेशन हो या फिर सुसाइड वाले थॉट्स हो, इनका रूट कॉज क्या है ये आप जानने का प्रयास करो। देखिए, मेरे हिसाब से जो आज के इस युग में दो ही वर्ड हैं, राइट, जिसे मैं समझता हूं कि वो रूट कॉज हैं डिप्रेशन का या सुसाइड का। Number one is cut throat competition, प्रतियोगिता वाला जो भाव है, राइट। ये देखिए, इसको भी दो तरीके से हम समझ सकते हैं। हम इसको नेगेटिव डायरेक्शन में ज्यादा अंडरस्टैंड करते हैं बजाय कि पॉजिटिव डायरेक्शन में, राइट। हम कंपैरिजन की तरफ जाते हैं, हम कंपटीशन की तरफ जाते हैं कि मेरी गाड़ी उसकी गाड़ी से छोटी कैसे है, राइट। ये जो है वो दुख का कारण है। हर कोई अपने आप को कंपेयर करता है दूसरे से, देखिए, जो कि सर्वथा गलत है। क्योंकि ये बड़ी अच्छी कोटेशन आपने सुनी भी होगी कि अगर आप अपने आप को कंपेयर कर रहे हैं, it means आप अपने आप की इंसल्ट कर रहे हैं, राइट? तो ये जो नेगेटिव थॉट्स हैं या डिप्रेशन वाले थॉट्स हैं, इनको आपको रिलीज करना पड़ेगा और इन इमोशन से आपको बाहर आना पड़ेगा, राइट? आपका जो कंपटीशन है वो आप अपने आप से आपको करना होगा, क्योंकि आपको compete करना है अपने आप से कि आज जो भी आप हैं कल आप उससे अलग होंगे, उससे इम्प्रूव्ड होंगे, राइट? तभी जाके इन विचारों पर हम जो विजय है वो प्राप्त कर सकते हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है देखिए वो हैप्पीनेस है, right? Happiness is the ultimate devotion to God. प्रसन्नता ही ईश्वर की सर्वोपरि भक्ति है, राइट? तो प्रसन्नता के लिए जरूरी नहीं है कि आपके पास बहुत सारी वेल्थ होगी तभी आप जो हैं वो प्रसन्न होंगे, क्योंकि ऐसा नहीं है। क्योंकि ऐसे बहुत सारे इंसानों की जो बायोग्राफीज हैं या स्टोरीज हैं आप डेली देखते हैं, सुनते हैं कि अपार दौलत होते हुए भी और बहुत ज़्यादा सेलिब्रिटी होकर भी यू नो सुसाइड वाले जो इमोशंस हैं वो आ सकते हैं। तो इसलिए ये चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है आपको अपने ऊपर वर्क करना और स्पिरिचुअल क्वोशंट को बूस्ट करना। देखिए लास्ट चीज़ ये मैं आपको बता रहा हूँ कि आपका जो जन्म है वो दुख भोगने के लिए नहीं हुआ है। We are not born to face sufferings, okay, we are born to win. देखिए जीतने के लिए हमारा जन्म हुआ है, सफलता को प्राप्त करने के लिए हमारा जन्म हुआ है। तो ऐसे जो तुच्छ विचार हैं लाइक डिप्रेशन के या सुसाइड के, इनको हटा करके आप अपने लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ें, राइट? क्योंकि देखिए सुसाइड की तरफ जो लोग जाते हैं वो हार मान जाते हैं, ये कायरता है सबसे बड़ी। और उनसे भी उनसे भी कायर या कमजोर वो लोग हैं जो पल पल मरते हैं, ओके? तो ये एक बहुत ही नेगेटिव दृष्टिकोण है, नेगेटिव एटीट्यूड है, राइट? तो आप इस चीज को त्याग कर, भगवान ने देखिए बहुत शक्तिशाली गॉड इक्विपमेंट, जो इक्विपमेंट्स हैं, गॉड गिफ्टेड इक्विपमेंट्स, वो आपको दिए हैं, शक्तिशाली दिमाग दिया है, शक्तिशाली पंच इंद्रियां दी हैं और शक्तिशाली सेवन चक्रास दिए हैं। तो क्यों ना हम इनको एक्टिवेट करके जो हिडन पावर्स हैं हम उनको एक्टिवेट करें। और देखिए कुछ भी है हम इस यूनिवर्स में वो प्राप्त कर सकते हैं, राइट? तो आप ब्रह्मचर्य से या गुड वैल्यू से स्पिरिचुअली आप अपने आप को शक्तिशाली बनाएं, ऐसा मेरा विश्वास है। और मैं आशा करता हूं कि मेरे इन विचार विचारों ने आप में एक नई ऊर्जा को संचरित जरूर किया होगा। तो आप जरूर जो है इस लेक्चर को शेयर कीजिएगा सभी बच्चों के साथ, क्योंकि आज ये नीड है, राइट? तभी जाके हम चेंज जो चाहते हैं वो लेके आ पाएंगे, right? So with these words, thank you so much, have a great day, bye bye.